के लुट वाट एलो पैयारे बच्छो कैसे हैं आप प्यारे बच्छो का हिए यू पड़ यह के अंताय केंद्रित एकक कोस्टिका के केंद्र में सित अव्यावी कनों की संख्या कितनी होती है तो बच्चो इसका आंस्वर है अंताय केंद्रित एकक कोस्टिका के केंद्र में सित अव्यावी कनों की संख्या एक होती है second question है बच्चो की छांत केंद्रित कद समर्द करना है इसको निकालने का formula है तो सबसे पहले आपको लगाना पड़ेगा पर्मानू का आयतन भाग गन का आयतन गुना 2 गुना 100 परतिशत अब बच्चों आपको फार्मूला लगाना पड़ेगा यहां पर 4 बटा 3 पाई आर क्यू गुना 2 गुना 100 परतिशत बटे में बच्चों आएगा नो की घात 3 तो बच्चों यहां पर आपको जैड का मान 2 देना पड़ेगा और एक का मान 4 आर बटे में रूप 3 आगे बच्चों आपको हल करना है 4 बटा 9 गुना तो यहां पाई का मान लिखना है 3.14 गुना आर क्यू गुना 2 गुना 100 परतिशत बटे में आएगा बच्चों आपका ब्रैकिट में 4 आर बटे रूप 3 और ब्रैकिट बंद करके आपको 3 की घात लगाने है उसके बाद बच्चों आएगा 8 बटा 3 गुना तो यहां पाई का मान लिखना है 3.14 गुना आर क्यू गुना 100 परतिशत बटे में आएगा 64 ब्रैकिट और आपको अंड्रूट करना है 3 गुना 3 गुना 3 क्यों करना है क्योंकि यहां पर आपको 3 को 3 बार गुना करना है उसके बाद बच्चो आपको करना है 8 बटे 3 गुना 3.14 गुना RQ गुना 100 परपिशाद बटे में आएगा बच्चो 64 RQ बटे में 3 रूप 3 बच्चो रूप 3 का मान होता है 1.7 तीन दो और पाई का मान बच्चो 3.14 होता है यहां साइड में लिखा हुए आप नोट कर लीजिएगा तो बच्चो यहां आपको करना है 8 गुना 3.14 गुना RQ गुना 3 रूप 3 गुना 10 परतीशत तो बच्चो बटे में आएगा 3 गुना 64 RQ यहां बच्चो आपको कट करना है आप कर सकते हो जैसे 8 को आप करोगे 64 से तो 8 आज जाएगा फिर आप 8 को कट करोगे 100 से तो कर जाएगा आपका इस तरह से आप काट भी सकते हो तो बच्चो आपको यहां लिखना है आप 3.1,4 गुना जब आप कट करोगे तो आपका आंसवर निकलेगा यह तो यहां पर आपको root team का जो मान दे रखा है वो लिखना 1.7,2 गुना 25 तो जब आप कट करोगे तो यहां आपका short में आंसवर आएगा तो आपको cut करना आता है आप कर सकते हो cut अगर मैं यहां cut करके दिखाऊंगे बच्चो lengthy हो जाएगा तो आप cut करिएगा फिक है इसके बाद बटे में बच्चो आजाएगा दो अब आपको जब इसको आपस में गुना करोगे multiply करोगे तो आंसवर आएगा 135.9,62 बटे में 2 और इसकी जो संकूलन शमता है BCC की वो आजाएगी 68% यानि 68% तो बच्चो यह second question आप पा हल होता है अब हम चलेंगे थर्ड question की तरफ तो बच्चो थर्ड question है कि अंता है केंद्रीत एकक कोश्टिका की संकूलन दक्षता कितनी होती है बच्चो अभी हमने निकाली थी 68% होती ह अंता है केंद्रीत एकक कोश्टिका की संकूलन दक्षता होती है बच्चो 68% यानि 68% परतिशत चोथा प्रशन है अंता है केंद्रीत एकक कोश्टिका में कुल अभी कर्णों की संख्या ग्याद कीजिए तो बच्चो आपको यहाँ पर फार्मूला लगाना पड़ेगा सब से पहले कोनों पर कन कितने होते हैं गुना में एक कन का योगदान प्लस केंद्र पर कन गुना एक कन का योगदान तो बच्चो कोनों पर कन होते हैं आठ और एक कन का योगदान होता है एक बटा आठ और फिर प्लस में आएगा बच्चो केंद्र पर एक कन होता है हमने स्ट बच्चों एक रहेगा और यहाँ पर एक गुन्य में एक आ जाएगा और एक होता है बच्चों दो कनों की संख्या और गयाद कीजिए तो आपको गयाद करके दिखानी पड़ेगी S.S.C. में अव्यवी कनो की संख्या होती है, बच्चो कनो की संख्या गुना एक न का योगदा तो हमने उपर भी बच्चो सेम किया था, बट ये था कि अंता केंदरित में बताना था, तो हमारा थोड़ा सा सम था लेंती हो गया, हमें केंदर पर जो कना था, उसका भी निकाल लेकिन यहां पर रहा है कंदर पर नहीं होता है तो हमें इतना ही लिखना है कंदर कशड trolls के अब एक कंदर में कंदर की शंख्य प्ल्स केंदर पर नहीं होता है तो इतना है K alredki Saun करने पर आड'll किसंझ से इड़ा दो उपर एक भी रहा बच्चो तो एक हम ने यहां लिख दिया 1 को एक से म덈प्लाइग किया तो एक ऑगया 1 और ashtu यह था प्रक्राट्स आज आपका multiply किया तो एक आ गया एक और एक होते है दो कर तो ये था बच्चो आज आपका chemistry का homework फटावट कीजिए टीजर जी को दिखाईए अगर आपके पास बच्चो और तरीका है करने का तो आप वो भी हमें send कर सकते हो केलिग्राम पर हम आपकी भी बच्चों कर सकते हैं और आपके नाम से वीडियो भी बना सकते हैं ताकि हम बता पाएंगे कि यह हमारे स्टूडेंट्स ने हमें करके सोल करके बताएं थैंक यू